हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज और आज हम लोग बात करने वाले हैं जो ITI का हमारा ऑनलाइन एग्ज़ाम होने वाला है उसके बारे में। ठीक है, बहुत से छात्र परेशान हैं कि कैसे एग्ज़ाम होगा, कैसे हम लोग को एग्ज़ाम देना है, कुछ पता ही नहीं है क्योंकि पहली बार ये हो रहा है। तो उसी के रिगार्डिंग डीजीटी की तरफ से एक अपडेट निकल के आ रहा है। ठीक है, और ये अपडेट है सात अक्टूबर का, यानी कि सात दस दो हज़ार बीस का अपडेट है। तो यहाँ पे जो ये ऑफिशियल नोटिस है मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि इसमें लिखा क्या है। ठीक है, क्योंकि बहुत लंबा नोटिस है, मैं आपको अभी पढ़ के भी बताऊंगा, लेकिन शॉर्ट में ये समझिए कि जैसे कि बहुत लोगों ने क्या हुआ है, पहले अभी इसके पहले कभी सीबीटी एग्जाम नहीं दिया है, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट कोई एग्ज़ाम नहीं दिया हुआ है। तो उन लोगों को काफ़ी डर है कि यार कंप्यूटर पे कैसे एग्ज़ाम देंगे, क्या देंगे, कुछ हमको पता ही नहीं है, कंप्यूटर चलाना भी नहीं आता है। तो इसके समाधान के लिए जो है डीजीटी ने एक ऐप डेवलप किया है। ठीक है, जिसकी सहायता से जिस तरह का एग्ज़ाम आपका ITI का होगा उसी तरह का एक मॉडल टेस्ट आप क्या कर सकते हैं, उस जो है एप्लीकेशन को डाउनलोड करके दे सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि उस एप्लीकेशन में क्या-क्या है, डीजीटी का ऑफिशियल अपडेट क्या है, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा एप्लीकेशन है और उसको कैसे डाउनलोड करके उसमें लॉगिन या साइन अप कर साइन अप करके आपको टेस्ट देना है। तो आप क्या करिए, बस इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, आपकी सभी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। सबसे पहले देखिए यहाँ पे डीजीटी की तरफ से ये नोटिस है, डायरेक्टरेट जनरल ऑफ ट्रेनिंग। यहाँ पे देखिए लिखा है to all state directors dealing with ITIs। Subject क्या है, popularising mock test app for practice by ITI trainees. ठीक है, यानी कि जो Mock Test app है ये तो पहले का ही है, लेकिन बहुत लोगों की लोगों को इसके बारे में जानकारी नहीं है। तो इस नोटिस का पर्पज क्या है कि जो ये हमारा ये टेस्ट ऐप है इसको पॉपुलर करना, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना। देखिए यहाँ पे लिखा है सर या madam, you may be aware that DGT has developed a mobile app for mock test for the student and trainers of Industrial Training Institute to effortlessly assess themselves and the performance of the student periodically. ठीक है, आगे लिखा है almost all the ITI trades are covered in the mock test app in different in ten different languages. यानी कि लगभग जो एप्लीकेशन है इसमें ITI की सभी ट्रेड्स को कवर किया गया है और ये जो एग्ज़ाम है 10 लैंग्वेज में होगा इंग्लिश के साथ, ठीक है, इंग्लिश भी रहेगा। The mobile application aids in preparing the student and trainers for the upcoming CBT exam, यानी कि जो ये Application है ये ट्रेनर्स की भी मदद करेगा और जो ट्रेनी है, यानी कि जो लोग ITI का एग्ज़ाम देना है जिन लोग को, उनकी आने वाली सीबीटी एग्ज़ाम यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में हेल्प करेगा। अब देखिए यहाँ पे एक लिंक आपको प्रोवाइड कराया गया है, लेकिन ये लिंक ओपन नहीं होगा, ठीक है, कि यहाँ से जाके आप Mock Test जो app available for free download Google Play Store से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने नाम नहीं बताया है बेसिकली, लेकिन मैं आपको भी बताऊंगा कि कौन सा Application है, आपको कैसे डाउनलोड करना है। अब देखिए यहाँ पे कुछ पॉइंट्स पर चर्चा कर लेते हैं जो पॉइंट्स महत्वपूर्ण हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए separate login for student and trainers, यानी कि जो टीचर हैं ITI के वो भी इसमें लॉगिन करके अपना अकाउंट बना के वो लोग क्या कर सकते हैं, टेस्ट ले सकते हैं अपने ग्रुप के बच्चों का, और स्टूडेंट भी जाके वहाँ पे जो एग्ज़ाम है वो दे सकते हैं। अगला पॉइंट देखते हैं, student can self assess by generating their own question paper, ठीक है। इसके बाद अगले पॉइंट की बात करें, पॉइंट आई जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वही मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। बाकी मैं आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप जाके वहां से ये pdf डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। The mock test is timed at 30 minute for 25 question and 60 minute for 50 question, यानी कि 25 प्रश्न का अगर रहेगा पेपर तो आपको 30 मिनट का समय दिया जाएगा, और साठ पचास प्रश्नों का पेपर रहेगा तो आपको 60 मिनट का समय दिया जाएगा। मैं आपको पहले ही बता दूं कि ये एक Mock Test है जिसकी सहायता से आप ये समझ पाएंगे कि कंप्यूटर स्क्रीन पे जो आपके सामने टेस्ट आएगा वो किस तरह का होगा, यानी कि बस आपको समझने के लिए है। ऐसा नहीं कि जो प्रश्न इस Mock Test में पूछा जाएगा वही आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। ये बस क्या रहेगा, किस तरह से कंप्यूटर स्क्रीन पर सभी चीज़ें आपको दिखाई देंगी, बस उसकी जानकारी के लिए आपका Mock Test बेसिकली कराया जाएगा, ठीक है। तो बाकी यहाँ जो सभी पॉइंट्स हैं आप पढ़ सकते हैं। आप एक टेस्ट को 5 बार अटेम्प्ट कर सकते हैं। Student can re attempt the same exam 5 times and analyse their performance in all the attempt, ठीक है। एक टेस्ट को आप पा-, एक जो Mock Test है उसको आप 5 बार दे सकते हैं और पांचों बार अपनी परफॉर्मेंस को आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए अगला पॉइंट है, Trainers can generate a question paper for a particular subject and schedule an exam at a particular time, यानी कि यहाँ पे ट्रेनर्स हैं, यानी कि जो टीचर्स हैं वो भी यहाँ पे जो है अपना पेपर जनरेट कर सकते हैं और एग्जाम ले सकते हैं, ठीक है। पी वाला पॉइंट देखिए, the exam report is generated after completion of examination in the trainers login. तो यहाँ पे सभी चीज़ें हैं, बहुत ही अच्छा ये Mock Test app है। तो ये सभी पॉइंट्स उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गए होंगे। यहाँ लास्ट में आप देख सकते हैं इनका जो सिग्नेचर भी है DGT का।
तो अब आइए हम लोग बढ़ते हैं उस Application की तरफ कि कौन सा Application है और वहाँ पे कैसे आपको अपना अकाउंट जो है बनाना है। देखिए आपको क्या करना है, गूगल प्ले स्टोर पे आ जाना है और वहाँ पे सर्च करना है nimi Mock Test, ठीक है। आपको क्या सर्च कर लेना है, nimi Mock Test सर्च कर लेना है। और ये वाला सिंबल आप देख लीजिए, इसका सिंबल कुछ कैसा रहेगा, कुछ ऐसा रहेगा। और वहाँ से आपको क्या कर लेना है, इस Application को डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है इसलिए, यानी कि इंस्टॉल करके रखा है, इसलिए मेरे पास अनइंस्टॉल और ओपन का ऑप्शन आ रहा है। आपके पास यहाँ पे कौन सा ऑप्शन आएगा, इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा। तो आइए मैं इस Application को ओपन कर लेता हूँ। देखिए Application को ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा, ठीक है। तो अगर आपने पहले से अकाउंट बनाया हुआ है, ठीक है, यानी कि इस Application को डाउनलोड करके आपने पहले से अकाउंट बनाया हुआ है, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, अपनी मेल आईडी डालना है और यहाँ पे क्या डालना है, अपना मोबाइल नंबर। और उसके बाद <clears throat> आपको क्या कर लेना है, यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। लेकिन अगर आपने पहले इस पे अकाउंट नहीं बनाया हुआ है तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे साइन अप, यानी कि ये वाला जो ऑप्शन दिख रहा है आपको, इस पे आपको क्या करना पड़ेगा, इस पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। तो आइए मैं इस पे क्लिक कर देता हूँ। जब आप इस पे क्लिक कर देंगे तो आपके सामने ये कुछ इस तरह के ऑप्शंस खुल के आ जाएंगे, यानी कि आप सी टी एस स्टूडेंट हैं, यानी कि ITI के अगर स्टूडेंट हैं, ITI का आपको ऑनलाइन एग्जाम देना है तो आप इस पर क्लिक करेंगे। साथ ही साथ अगर आप सी आई टी एस के स्टूडेंट हैं, यानी कि सी आई टी एस का कोर्स कर रहे हैं, ठीक है, अप्रेंटिस कर रहे हैं, या आप क्या हैं, या आप ट्रेनर हैं, यानी कि इंस्ट्रक्टर है ITI में, तो चारों लोगों के लिए क्या है, अलग-अलग कॉलम है। तो इनमें से कौन आप हैं, आप उस पर क्या करेंगे, क्लिक, क्लिक करके क्या करेंगे, आगे की प्रक्रिया करेंगे। तो जैसे कि आप ITI की स्टूडेंट हैं तो आपको क्या करना है, इस वाले पहले वाला जो ऑप्शन है सी टी एस स्टूडेंट पे क्लिक कर देना है। तो आइए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। जब आप इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है, तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा, ठीक है। आपको अकाउंट बनाने के लिए देखिए क्या-क्या भरना पड़ेगा। सबसे पहला तो आपको अपना जो है नाम यहाँ पे भरना पड़ेगा, जो कि आपका सर्टिफिकेट में है वही नाम डालिएगा तो ज़्यादा सही रहेगा। ईमेल आईडी आपको डालना है, आपको मोबाइल नंबर भरना है, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर, जो आपका ITI का रजिस्ट्रेशन नंबर है वो भी फिल करना पड़ेगा। बिना इसके आपका यहाँ पे ल-, जो है अकाउंट नहीं बन पाएगा, ठीक है। फिर आगे क्या करना है, आपको अपना जो है ट्रेड सिलेक्ट करना है, ठीक है, सेलेक्ट जेंडर करना है और सेलेक्ट स्टेट, यानी कि किस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद जो ये वाला ऑप्शन दिख रहा है साइन अप का, उस पर आपको क्लिक करके इसमें अकाउंट बना लेना है। और अकाउंट बनाने के बाद आप क्या कर सकते हैं, इसमें जो भी आपका ट्रेड से रिलेटेड टेस्ट है, Mock Test है, वो आप दे सकते हैं और अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं आसानी से। तो देखिए ये Application बहुत पहले का ही है, लेकिन डीजीटी ने एक नोटिस फिर से निकाला ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये जो है Application फैल सके। तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो अगर आपको कोई दोस्त है वो भी, उसको भी ऑनलाइन एग्ज़ाम देना है तो आप उसके पास इस जो है वीडियो को शेयर ज़रूर करें या इस Application के बारे में उसे ज़रूर जानकारी दे दीजिए कि भैया आप यहाँ पे जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि ऑनलाइन एग्ज़ाम बहुत लोगों को पहली बार देना है, बहुत लोगों ने पहले नहीं दिया है तो उनको ज़्यादा दिक्कत आएगी। तो आप इस वीडियो को या तो शेयर करिए या अपने दोस्त को उस Application के बारे में बता दीजिए कि भैया वहाँ से अकाउंट बना के आप क्या कर सकते हैं, टेस्ट वगैरह सभी चीज़ों का दे सकते हैं और अपना अभ्यास कर सकते हैं, क्योंकि एग्ज़ाम में ज़्यादा समय नहीं बचा है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया वीडियो तो लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको यहाँ ITI, DIPLOMA और CTI से जुड़ी सब अपडेट सबसे पहले मिल जाती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।